यह राज में हर आदमी असुरक्षी थे, चाहो वो पत्रकार हो, चाहे नेता हो, पतादीकारी हो, अफसर हो, जो खोबी है, हर आदमी अपने आपको असुरक्षी त महसूर कर रहा है, इनका स्लोगन देखा आपने, जब हम राज़द साथ थे, महागड़ बंदन साथ थे, तो ठीके ठाक है ठीके ठाक का मतलब क्या होता है कुछ गरबर है तो अपने आप ये सरकार बैक फूट पर चले पहले बाहर देखलाते थे अब ठीक ठाक है इसलिए सरकार को एक मिनट भी मुखमंत्री को अपने पद पर बने रहने का कोई अधिकार नहीं है जिस तरह सी इस तरह क कारियों हो चाहे आम आवाम हो हर आदमी अपने आपको असरुप्षित महसूस कर रहा जिस तरह की घटना हमारे पुर्व स्पीकर साहिब के नितृत में और मानीव इधाय के निमतुल्ला साहिब के नितृत में जो जांच कमीटी गए थी उसका खुलासा आप लोगों ने कारे में तो निश्यत रुप से इसको हाइलाइट करने का काम कीजिए चुब